पश्चिम उत्तर प्रदेश का कैराना एक बार फिर सियासी दलों के लिए राजनीति का मैदान बनता जा रहा है। गृह मंत्री अमित शाह कैराना आए और उसके बाद किस तरीके की परिस्थितियां कैराना में रहने वाली हैं, क्योंकि यहां से बाबूजी की बेटी मृगांका सिंह BJP से चुनावी मैदान में हैं, तो nahid hasan यहां से samajwadi Party के प्रत्याशी हैं। उनकी बहन इकरा हसन लगातार जनता के बीच हैं, जनसंपर्क कर रही हैं और एक पर्चा भी उन्होंने दाखिल किया है। खुद इकरा हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। इकरा जी, पहले तो स्वागत करता हूं मैं आपका।
धन्यवाद।
इकरा जी, क्या चल रहा है चुनावी माहौल? पिछले काफ़ी समय से आप चुनाव में हैं, लगातार जनसंपर्क कर रही हैं, तो कैसा माहौल नज़र आ रहा है?
अ, माहौल ब- अच्छा है, samajwadi Party के पक्ष में माहौल दिखाई दे रहा है और सब अ, सही रहेगा हमारे चुनाव के लिए, तो पॉजिटिव है सब रिस्पांस।
जब से समाजवादी सरकार गई और भाजपा सत्ता में आई, उसके बाद आपको लगता है कि कुछ चीज़ें आपके परिवार के साथ, खासकर विधायक nahid hasan के साथ कुछ ऐसी हुई हैं जिनसे आपके घर की राजनीति, वो सियासत प्रभावित होने का काम हुआ है, आपको लगता है ऐसा?
जी बिल्कुल, उन पर ये अ, फर्जी मुकदमे लगाए गए। अ, इसका सिलसिला तीन साल पहले इन्होंने शुरू कर दिया। उन अ, भाजपा की साजिश यही रही है कि उनको उनके क्षेत्र से दूर रखा जाए, कार्य ना करने दिया जाए, तो उसी के तहत वो अपने सभी हथकंडे आजमा रहे हैं आज तक, और अभी चुनाव से भी उन्हें दूर रखा गया है।
लेकिन इकरा जी, आपको नहीं लगता कि nahid hasan के काम करने के जो तौर तरीके हैं, थानों में जाकर अधिकारियों से भिड़ना, कभी तहसील में जाकर अधिकारियों से जिस तरीके की भाषा का वो इस्तेमाल करते हैं, अभी उन्होंने ज़मीन को लेकर तमाम मसले कैराना के अंदर चले, आपको नहीं लगता कि इस तरीके की राजनीति खासकर योगी सरकार में चलेगी? क्योंकि जहां बाहुबलियों पर, बड़े-बड़े बाहुबलियों पर मुकदमे, कार्रवाई, बुलडोज़र चल रहे हैं, तो फिर nahid hasan की कुछ गलतियां तो होंगी, ऐसे तो गैंगस्टर नहीं लगेगी।
देखिए, वो जनप्रतिनिधि हैं और जब जनता को समस्या होगी तो उनकी आवाज़ उठाएंगे, मजबूती के साथ उठाएंगे, जहां भी उनको जाना पड़ेगा वो वहां जाके मजबूती के साथ उठाएंगे, और यही काम उन्होंने आज तक किया है। मुझे नहीं लगता इसमें कुछ भी गलत है। जनता जो वोटर है वो यही चाहती है कि उनकी आवाज़ मजबूती से उठाई जाए, जो nahid hasan करते हैं।
आपको लगता है कि आपके भाई ने बिल्कुल कुछ गलत नहीं किया? योगी सरकार जानबूझकर nahid hasan को ही टारगेट क्यों करेगी? कैराना के विधायक को टारगेट करना क्या योगी जी के एजेंडे में रहा है?
बिल्कुल रहा है। मुझे नहीं लगता मेरे भाई ने कुछ भी गलत किया है। इसको मैं क्लियर करूंगी, दो, दो बार स्टेट करूंगी। मुझे नहीं लगता मेरे भाई ने कुछ भी गलत किया है। ये सब उन पर फर्जी मुकदमे लगाए हैं। ये BJP का प्रोपेगेंडा रहा है। 2017 में उन्होंने कैराना विधानसभा से ये जो फर्जी फेक पलायन का मुद्दा जो उठाया था, उसी सीट पे उनको मुंह की खानी पड़ी। इसीलिए उन्होंने nahid hasan को टारगेट बना लिया है और ये सब उसी के तहत चल रहा है।
इकरा जी, एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल ये है कि कैराना से पश्चिम उत्तर प्रदेश की सियासत गर्म हुई, भाजपा को इसका सीधा लाभ मिला। बाबूजी तो आज यहाँ नहीं है, लेकिन बाबूजी ने इस मुद्दे को पुरजोर तरीके से उठाया। भाजपा का जो मुद्दा है कैराना, वो सीधा आकर आपके परिवार पर टिकता है। हर आदमी का, हर नेता का जो इशारा है, प्रधानमंत्री हो चाहे गृह मंत्री हो चाहे मुख्यमंत्री हो, सीधा इशारा आपके परिवार की तरफ। गुंडागर्दी, जितने भी तमाम मुकदमे हैं, सब आपके परिवार की तरफ आकर टिकते हैं। तो सिर्फ आपका परिवार सेंटर में क्यों है? क्यों नाहिद हसन पर टारगेट कर रही है सरकार?
क्योंकि हम जनता के बीच रहते हैं, उनका काम करते हैं, उनके मसले जो हैं, उनकी जो दिक्कतें हैं, उनसे हम रूबरू हैं। तो इसीलिए भाजपा यहाँ से पहले भी विफल रही। 2017 में जहाँ से उन्होंने पलायन का मुद्दा शुरू करा था, वहाँ वो विफल रही और छोटी मोटी नहीं, उनकी बड़ी हार हुई थी। तो इसीलिए उन्होंने अपनी पूरी मशीनरी कैराना पे लगा रखी है, लेकिन कैराना उनके कब्ज़े में ना इस बार आएगा ना पहले आया था।
इकरा जी, बस तीन अंतिम सवाल हैं। एक सवाल ये है कि बाबूजी की बेटी भी यहाँ से चुनावी मैदान में है और आपके जो पिताजी थे वो हमेशा बाबूजी का बड़ा सम्मान करते थे, तो क्या ये मान लिया जाए कि राजनीतिक बातें अलग हैं, पारिवारिक बातें अलग हैं? आप भी लगातार चुनावी मैदान में हैं और आपने एक पर्चा भी दाखिल किया है, तो क्या मुकाबला होगा मृगांका सिंह से?
मुकाबला तो देखिए, अब मैं लगातार फील्ड में घूम रही हूँ, तो हम पूरी तरह आश्वस्त हैं कि हम ये सीट निकाल लेंगे जैसे पहले निकाली थी इंशाल्लाह। और चुनावी मुद्दे अलग होते हैं, उनका परिवार राजनीति में रहा है, सम्मानित परिवार है, हमारा परिवार राजनीति में रहा है। कभी यहाँ पे मड स्लिंगिंग जिसको कहते हैं पॉलिटिक्स में, वो ना उन्होंने करी ना हमने करी है। और उस तरह की राजनीति में मुझे पता है उनका परिवार बिलीव नहीं करता और हमारा भी नहीं बिलीव करता। लड़ाई सरकार से है, उन अ, सरकार के वो कैंडिडेट हैं, तो उस हिसाब से लड़ाई रहेगी, लेकिन पर्सनल कुछ भी नहीं है।
आपने एक पर्चा दाखिल किया, कहीं आपको ये डर तो नहीं है कि आपके पर्चे को कैंसिल करा दिया जाएगा और सपा से चुनाव भाई लड़ नहीं पाएंगे, तो इसलिए इकरा ने पर्चा दाखिल कर दिया? क्या ये डर है मन में?
जैसे हमने आपको कहा कि ये सब उन्होंने साजिश रच रखी है मेरे भाई के खिलाफ, तो इसकी शुरुआत चुनाव 2017 का जब से हमने चुनाव जीता तभी से सरकार पीछे लग गई थी। तो हमने भी पूरी एहतियात प्रिकॉशन लिया है एक और निर्दलीय पर्चा डाल के, क्योंकि कहीं ना कहीं वो अपने हथकंडे आजमाएंगे। उन्होंने मेरे भाई को चुनाव से दूर रखा है, इसी के ये भी उनकी एक साजिश ही है, तो हमने बस अपनी तरफ से प्रिकॉशन लिया है।
इकरा आज दुखी हैं कि भाई जेल में हैं, बाहर होते, चुनाव लड़ते, पिताजी होते, माताजी शायद अभी इतनी एक्टिव नज़र नहीं आ रही हैं, तो दुखी हैं इस बात से?
माता जी पर भी मुकदमा लगा रखा है। बिल्कुल दुखी हूँ क्योंकि ये सब बेबुनियाद है। हमारे परिवार को और कैराना को बदनाम करने के ये जो उनके अ, साजिश है, तो उससे बिल्कुल मन दुखी होता है। मैं आज अकेली हूँ पर मजबूती से चुनाव लड़ेंगे। मैं जिनकी बेटी हूँ उन्होंने हमेशा हिम्मत हौसले से सबका काम किया। लो जनता उन्हें प्यार से शेर कहती है, तो मैं शेर की बेटी हूँ और उसी तरह लड़ने का काम करेंगे।
याद आता है कभी पापा को देखते हो, फोटोज़ वीडियोज़ उनकी, कभी पापा की याद आती है? चुनावी मैदान में लोग बताते हैं कितने दबंग नेता थे चौधरी मुनव्वर हसन।
जी बिल्कुल, उनसे हमेशा अब तक जो भी सीख मिल रही है वो मैं बहुत छोटी थी जब उनका देहांत हुआ, लेकिन जनता आज भी जनता के दिल में वो बसते हैं और कहीं भी स्पेशली जब चुनावी प्रचार में मैं जाती हूँ तो सभी लोग उनकी बातें करते हैं, बताते हैं। तो जितना टाइम मैंने उनके साथ वैसे नहीं बिताया तो उनकी कहानियों से मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता है और मुझे नहीं लगता कि वो जनता के दिल से कभी भी निकल पाएंगे।
इकरा, बस एक अंतिम सवाल है और ये सवाल बहुत महत्वपूर्ण है। सवाल इसलिए पूछा जा रहा है क्योंकि आपका एक वीडियो कंडिल्ले का वायरल हो रहा है जिसको लोग सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं। उस वीडियो का सच क्या है? क्या आपने वाकई में कंडेला गांव के लिए कुछ ऐसा बोला था? ये थोड़ा स्पष्टीकरण दे दीजिए क्योंकि हर जगह वो वीडियो वायरल की जा रही है।
जी नहीं, मैंने कुछ गलत नहीं बोला है। वो एक छोटा हिस्सा उन्होंने उस वीडियो में से काट के वायरल करा है, लेकिन जो पूरी बात मैंने कही है वो अगर आप सुनेंगे तो मैंने बिल्कुल कुछ भी गलत नहीं बोला है। मैंने सिर्फ दूसरे गांव में प्रेरणा लेने के लिए कहा था कि कंडेले में जिस तरह से वोट परसेंटेज होता है तो हम जागरूक करना चाह रहे हैं लोगों को कि वो लोग परसेंटेज बढ़ाएं इस बार, तो उसी के लिए मैंने उदाहरण के तौर पर कंडेले का नाम दिया था। मुझे तो लगा ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस तरह से उसको गलत तरीके से प्रचार किया जा रहा है, एक छोटे से एंगल को पूरी वीडियो में से निकाल के उसको एक अलग एंगल दिया जा रहा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। और मैंने सिर्फ प्रेरणा स्रोत के लिए उसका नाम लिया था और कोई वजह नहीं थी।
थोड़ा बोल के बता दीजिए एक बार कि वो लाइन क्या थी और क्या उसको तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है, ताकि जो हमारे दर्शक हैं वो थोड़ा समझ सके कि उन्होंने कुछ गलत नहीं कहा।
मैंने ये कहा था कि कंडेले में जिस तरह वोटिंग होती है, जिस तरह परसेंटेज होती है, इस बार आपको कंडेले को पीछे छोड़ना है, बस इतनी।
उसमें कुछ ऐसा सुना था कंडेला वंडेला कुछ ऐसा बोला आपने?
वो तो उस टाइम प्रचार में बहुत भीड़ भड़ाका हो रही थी, लेकिन ऐसा कुछ मैंने आपत्तिजनक नहीं कहा था और अगर किसी को फिर भी लगता है तो उसके लिए मैं क्षमा चाहती हूँ। लेकिन मेरा सिर्फ कहने का मकसद यही था कि आप कंडेले की तरह पोल करें, परसेंटेज उतनी करें जितने कंडेले में होती है।
चलिए इकरा जी, बहुत धन्यवाद अपना समय देने के लिए। तो इस पूरे वीडियो पर भी इकरा हसन ने अपनी जो स्पष्टीकरण है वो दिया और साथ ही उन्हें उम्मीद है कि उनको न्याय भी मिलेगा और जीत भी कैराना से उनकी ही होगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही।